स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest adda में। दोस्तों mutual fund plan के अंदर अगर आपको निवेश करना है तो आज हम एक ऐसे फंड के बारे में बात करेंगे जिसके अंदर अगर आप निवेश करते हैं सिर्फ चार लाख रुपए का, तो इसी पैसे पर आप हर महीने छह हज़ार दो सौ पचास रुपये की एक फिक्स्ड इनकम स्टार्ट कर सकते हैं। और इसके अलावा आपके चार लाख रुपए की जो वैल्यू होगी ये भी बढ़कर पाँच करोड़ चवालीस लाख रुपए तक आपको वापस मिल जाएगी। यानी कि दोस्तों इस mutual fund plan के अंदर आपको दो बेनिफिट एक साथ मिल जाएंगे। पहला, आप एक मंथली इनकम भी शुरू कर सकते हैं और लगातार यहाँ पर आपका पैसा भी बढ़ता रहेगा। mutual funds के अंदर जब भी हम अपने पैसे को निवेश करते हैं तो ज़्यादातर लोग एस I P यानी कि सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट plan के थ्रू या फिर लमसम पैसे को निवेश करते हैं। लेकिन दोस्तों एक और ऑप्शन आपको मिलता है mutual funds के अंदर S W P plan यानी कि सिस्टमैटिक विड्रॉल plan. इस ऑप्शन में आप अपने पैसे को निवेश करके एक मंथली इनकम शुरू कर सकते हैं और आप अपने पैसे को भी कई गुना तक बढ़ा सकते हैं। क्योंकि अगर आप mutual fund के अंदर पैसे को निवेश करते हैं तो यहाँ पर लगातार आपके पैसे पर रिटर्न काफ़ी बेहतर मिलता है और आपको एक इनकम के साथ साथ आपका पैसा भी बढ़ता रहता है। अगर आप निवेश करते हैं एस I P के थ्रू तो फिर आपको सालों तक पैसा निवेश करना होता है और लमसम में भी आप एक बार पैसा निवेश करके वेट करते हैं। जबकि अगर आप swp में निवेश करते हैं तो यहाँ पर आपको नेक्स्ट मंथ से इनकम मिलना स्टार्ट हो जाती है जो जो कि ज़िंदगी भर आपको मिलती रहती है। लेकिन अगर हमें आज पैसे को निवेश करना है तो हमें mutual funds के अंदर पैसे को निवेश करना चाहिए या फिर हमें एक करेक्शन का वेट करना चाहिए, क्योंकि पिछले अगर लगातार एक दो साल की बात करें तो मार्केट में हायर लेवल बन रहे हैं। यहाँ पर हमें कोई भी बड़ा करेक्शन नहीं मिला है। जितने भी mutual fund plan हैं उनमें लगातार हमें एक बेहतरीन रिटर्न मिला है। लेकिन दोस्तों अगर हमें आज पैसे को निवेश करना है तो यहाँ पर हमारे पास एक मौका बनता है पैसे को निवेश करने का, क्योंकि यहाँ से अगर मार्केट में एक अच्छी रैली मिलती है तो उसका बेनिफिट भी हम ले सकते हैं। लेकिन अगर हम S W P option में पैसे को निवेश कर रहे हैं तो यहाँ पर हमें ये पता होना चाहिए कि हम पैसे पर निवेश करके कितना रिस्क ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको स्मॉल कैप फंड भी मिलते हैं जिनमें रिस्क ज़्यादा है, आपको मिड कैप फंड भी मिलते हैं जिसमें थोड़ा रिस्क कम है स्मॉल कैप के मुकाबले, और कुछ लार्ज कैप फंड भी आपको मिल जाते हैं। लेकिन इन सभी के अंदर रिस्क अलग होता है और इन्हीं सभी और इन सभी फंड के अंदर आपको प्रॉफिट भी अलग मिलता है। लेकिन दोस्तों अगर आपको mutual funds के अंदर पैसे निवेश करने हैं S W P ऑप्शन में तो यहाँ पर आपको पहले ये देखना होगा कि आपको कितना रिस्क लेना है या फिर आप कितनी इनकम शुरू करना चाहते हैं। mutual funds में S W P ऑप्शन में रिस्क आपके पैसे पर ज़रूर होता है, क्योंकि यहाँ पर आपके पैसे को इक्विटी में ही निवेश किया जाएगा और रिटर्न बेसिस पर और मंथली रिटर्न जितना भी आपको मिलता है उसी में से आपको swp में पे आउट मिलता है। और दोस्तों अगर कोई बड़ा करेक्शन आता है और उस वक्त भी आपको पे आउट मिल रहा है तो यहाँ पर आपके लमसम पैसे से ही यूनिट सेल करके आपको पे आउट दिया जाता है। तो इसलिए जब भी आप पैसे को निवेश करते हैं तो इस बात का ख्याल ज़रूर रखें कि आप यहाँ पर कितना पैसा निवेश कर रहे हैं, कितना आपको पे आउट लेना है और आपका टारगेट क्या है पैसे को निवेश करने का। तो दोस्तों आज हम Bank Of India की एक ऐसी scheme लेकर आए हैं जिसके अंदर आपको छह हज़ार दो सौ पचास रुपये की इनकम के साथ फाइनल वैल्यू पाँच करोड़ चवालीस लाख रुपए तक मिल सकती है। तो इस वीडियो में पूरी डिटेल्स समझेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में हम पूरी डिटेल्स देखेंगे इस फंड की और कैलकुलेशन के साथ भी समझेंगे। रिक्वेस्ट जरूर है आपसे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं फंड की। तो फंड की अगर रिटर्न की बात की जाए तो Bank Of India के इस स्मॉल कैप फंड ने दोस्तों लगातार हमें जो रिटर्न है वो काफ़ी ज़बरदस्त दिया है। फंड का एनुअलाइज रिटर्न है thirty four point three nine percent का। लेकिन अगर हम पिछले पाँच साल की बात करें तो return forty point seven one percent, last three year में रिटर्न है twenty seven percent, last one year में रिटर्न है फिफ्टी फोर परसेंट और लास्ट सिक्स मंथ में फंड ने शानदार twenty two point five five percent का रिटर्न दिया है। यानी कि दोस्तों लगातार इस फंड के अंदर जो रिटर्न है वो हमें काफ़ी ज़बरदस्त मिला है, जिसकी वजह से यहाँ पर हम आज भी पैसे को निवेश कर सकते हैं। लेकिन S W P ऑप्शन में यहाँ पर हम थर्टी फोर परसेंट की जगह अगर रिटर्न एक्सपेक्ट करते हैं यहाँ पर सिर्फ ट्वेंटी फाइव परसेंट का। और दोस्तों यहाँ पर छह हज़ार दो सौ पचास रुपये की हम इनकम शुरू करते हैं और S W P ऑप्शन में इस फंड में हम चार लाख रुपए का निवेश करते हैं। अगर हम यहाँ पर दोस्तों पैसे को निवेश करते हैं स्टार्टिंग छः साल तक, तो छः साल में छह हज़ार दो सौ पचास रुपये मंथली के हिसाब से कुल विड्रॉल मिलेगा चार लाख पचास हज़ार का। और यहाँ पर दोस्तों चार लाख रुपए की वैल्यू बढ़कर पाँच लाख अठासी हज़ार होगी और यहाँ पर लगातार हमारे पैसे की वैल्यू बढ़ चुकी है। लेकिन अगर हम बारह साल तक पैसे को डालते हैं तो यहाँ पर छह हज़ार दो सौ पचास रुपये मंथली के हिसाब से कुल नौ लाख रुपए का विड्रॉल अमाउंट मिलेगा और चार लाख रुपए की वैल्यू तेरह लाख आठ हज़ार। लेकिन अगर हम निवेश करते हैं यहाँ पर दोस्तों अट्ठारह साल तक तो चार हज़ार रुपये की वैल्यू बढ़कर चार लाख रुपए की वैल्यू बढ़कर चालीस लाख बावन हज़ार की होगी और छह हज़ार दो सौ पचास रुपये मंथली के हिसाब से कुल तेरह लाख पचास हज़ार रुपये का विड्रॉल अमाउंट हमें मिल जाएगा। जबकि चौबीस साल तक अगर हम पैसे को डालते हैं तो चार लाख की वैल्यू एक करोड़ पैंतालीस लाख रुपये और छह हज़ार दो सौ पचास रुपये मंथली के हिसाब से विड्रॉल अमाउंट अट्ठारह लाख मिलेगा। लेकिन तीस साल में चार लाख रुपये की वैल्यू बढ़कर पाँच करोड़ चवालीस लाख रुपये होगी और यहाँ पर छह हज़ार दो सौ पचास रुपये मंथली के हिसाब से कुल विड्रॉल अमाउंट बाईस लाख पचास हज़ार रुपये तक हमें मिल जाएगा। लेकिन अगर हम दोस्तों इस फंड की होल्डिंग की बात करते हैं तो यहाँ पर कुल मिलाकर अड़सठ कंपनी है जिसमें फंड के पैसे को निवेश किया गया है। इसमें अगर हम टॉप होल्डिंग कंपनीज की बात करें तो Vijaya Diagnostic, Arvind limited, Castrol India, Avenue Supermart, K S P limited, Jyoti C N C automation, Aegis logistic, Radico Khaitan. यानी कि दोस्तों कुल मिलाकर ये एक से एक दमदार कंपनी है जिसमें फंड के पैसे को निवेश किया गया है और लगातार दोस्तों इन कंपनीज ने हमें ग्रोथ शानदार दी है और यहाँ पर फ्यूचर में भी हमें रिटर्न काफ़ी ज़बरदस्त मिल सकता है, जिसका बेनिफिट हम इस फंड के अंदर पैसे को निवेश करके उठा सकते हैं। दोस्तों इस फंड के N A V net asset value का प्राइस है fifty two rupees forty four पैसे। अगर हम पैसे निवेश कर रहे हैं S W P ऑप्शन में तो यहाँ पर करंट जो भी एन ए वी का प्राइस होगा और जो भी हम पैसा निवेश कर रहे हैं तो यूनिट हमें उसी हिसाब से मिल जाएंगी और इसी पर हम प्रॉफिट या लॉस ट्रैक कर सकते हैं मंथली बेसिस पर और इसी में से हमें एक पे आउट मिल जाता है। रेटिंग फंड की फोर है, एक हज़ार दो सौ छत्तीस करोड़ रुपए फंड का यू एम है, यानी कितने पैसे लोगों ने plan के अंदर निवेश किए हुए हैं और फंड के अंदर swp में आप पाँच सौ रुपये मिनिमम विड्रॉल से निवेश कर सकते हैं। दोस्तों फंड का एक्सपेंस रेशियो खर्चा है zero point five five percent का, यानी कि आप जो भी पैसा निवेश करते हैं और जो भी एक्सपेंस रेशियो होता है ये पैसे काटकर आपको एन ए वी के प्राइस से यूनिट लॉट की जाती हैं। एग्जिट लोड है यहाँ पर एक परसेंट। अगर आप जो भी पैसा निवेश करते हैं उसमें से एक साल से पहले दस परसेंट यूनिट रिडीम कर। mutual funds के अंदर दोस्तों टैक्स है रिटर्न पर बीस परसेंट, एक साल से पहले, एक साल के बाद एक लाख पच्चीस हजार से ज़्यादा प्रॉफिट पर साढ़े बारह परसेंट का L T C G tax आपको देना होता है। दोस्तों फंड मैनेजमेंट टीम की बात की जाए तो ध्रुव भाटिया दो हज़ार बाईस से इस फंड को मैनेज कर रहे हैं। और अगर हम Bank of India AXA mutual fund house की बात करते हैं तो इस एम सी की रैंक एसेट के हिसाब से इकतीस नंबर पर है। नौ हज़ार करोड़ रुपए से ज़्यादा का फंड का यू एम है और फंड हाउस दो हज़ार आठ में स्टार्ट हुआ था। तो दोस्तों Bank Of India के इस एस डब्ल्यू तो दोस्तों Bank Of India के इस स्मॉल कैप फंड के अंदर अगर आप swp में पैसे निवेश करते हैं तो यहाँ पर आप एक MONTHLY INCOME भी शुरू कर सकते हैं और यहाँ पर आप अपने पैसे को भी कई गुना तक बढ़ा सकते हैं। शॉर्ट टर्म में हो सकता है आपको थोड़ा बहुत करेक्शन मिल जाए, लेकिन ओवरऑल लॉन्ग टाइम में यहाँ पर आपको प्रॉफिट काफ़ी बेहतरीन मिल सकता है। दोस्तों वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन होता है तो आप ज़रूर बताइए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।